यहां पर मैं ग्रीन एंड रेड कलर की साड़ी को ड्रेप करने वाली हूं तो फर्स्ट ड्रेप नॉर्मल ड्रेप है नॉर्मल प्लिटेड ड्रेप है इसके लिए हम राइट से होते हुए लेफ्ट की तरफ को नॉर्मल बेसिक टक करेंगे बहुत ही नीटली टक करेंगे और उसके बाद पल्लू पोर्शन में जाएंगे यहां पर हम जो बॉर्डर हमारा है उसी के हिसाब से हम सारे प्लीट्स बनाएंगे और लास वाला प्लीट्स हम बाहर की साइट को रखेंगे और इन सब प्लीटों को हम अच्छे से नीचे तक सेट करेंगे और अब इसे सेप्टी पिंस से सिक्योर करेंगे अब पीछे से घुमा कर अपने लेफ्ट हैंड के शोल्डर में रखेंगे और लंबाई में थोड़ा सा नीचे तक रखेंगे और उसके बाद सामने के प्लीट्स बनाएंगे तो पीछे से हम टाइप पकड़के खुमा कर सामने की तरफ को लेके आएंगे और अब हम इस पोशन को अंदर टक करेंगे और सामने के प्लीट्स पहले बना लेंगे और यहां पर मैंने सारे बड़े बड़े प्लीट्स बनाए है तो बड़े बड़े प्लीट्स ही बनाई यह जिस से नीचे जो प्लीट्स पढ़ेंगे बहुत ही ब्यूटिफली पढ़ेंगे अब मैंने इन सारे प्लीटों को नीचे तक मैं अच्छे से सेट करूँगी तो सारे प्लीटों मैंने सेट कर दिये हैं और सारे के सारे प्लीटों के बीच में मैं थोड़ थोड़ डिसन्स का गैब दे रही हूँ और यह वाला जो पॉर्शन है इसको मैं छोड़ दूँगी और इन सारे प्लीटों को अंदर टक कर देंगे हम बैली बटन को मिडल में रख कर इस पॉर्शन को जो हमने छोड़ा था इसे हम इस साइज का पॉर्शन हमने थोड़ सब खोल के रखा है इसमें अपने हाथ को घुसाएंगे और यहां के पॉर्शन जो हमने छोड़ा था उसे अच्छे से कीच कर उससाइड को निकालेंगे दस लाइक तेस पहले अच्छे से सेट कर लेंगे अधैन यहाँ पे ट्विस्टिंग करेंगे और उसके बाद हम इसे टक कर लेंगे और बात बाकी जो फैब्रिक है उसे भी अच्छे से हम टक कर लेंगे तो आप देख सकते हो मेरे नीचे के प्लीट कितने अच्छे से पड़े है और अब हम इन सब प्लीटों को पकड़ कर बीच में हम सेप्टी पिन लगाएंगे तो इसे हम अंदर की साइड से सेप्टी पिन को लगाएंगे तो यहाँ पर मैंने सेप्टी पिन ले लिया है और मैंने इसे टक कर दिया है और अब हम पल्लू कोशन के प्लीट बनाएंगे तो यहां पर हमने pleats पहले से बना रखे हैं तो जहां पर safety pin मैंने लगाया तो उसे मैंने खोल लिया है और इस को थोड़ा सा अच्छे से set करेंगे तो ज़्यादा set करनी के जूरत नहीं है बिल्कुर अच्छे से set हो रखा है और अब हम इसे pleats को blouse के साथ pin up करेंगे तो थोड़ा से पिछे के side में रखकर pin करेंगे तो यहां मैंने pin कर लिया है and that's it तो आप देख सकते हो कितने बड़ी अतरीके से saadi drape हो चुकी है तो अब हम second drape करेंगे तो second drape के लिए just जो हमने saadi पहन रखा उसी का एक corner लेके सामने लेके आएंगे और इसे हम थोड़ा सा just curly set करेंगे और इसे हम अपने blouse के side पर जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ वहाँ पर लगा देंगे safety pin के साथ तो इससे भी एक नया लुक आ जाता है इसे आप ऐसे भी रख सकते हैं बट मैंने इसे pair up किया है कमर बंद के साथ तो यह देखें यह एक नया लुक आ गया थर्ड लुक के लिए जो नॉर्मल साड़ी हमने पहन रखी थी उसी का pin हम खोलेंगे पल्लू के portion का देन उसे पीछे से खुमा कर सामनी की तरफ को लेके आएंगे और उसे सामने अपने left hand के shoulder में ही रखेंगे और उसके बाद हम इसको pin up कर लेंगे लाउस के साथ और अपने पल्लू को थोड़ा सा पीछी की side को लेके आएंगे सामनी की side से और उसे पीछे टक करेंगे जैसे का वीडियो में देख सकते हो करेंगे और जो यह पीछे का जो हमारा लंबा पल्लू है उसे सामनी लेके आएंगे तोड़ा साइस के प्लीटो को उच्छे से सेट कर लेंगे इसे अपनी प्रीटों के बीच में रखकर सेप्टी पिन से सिक्यूर कर लेंगे तो यहाँ पर मैंने सेप्टी पिन से सिक्यूर कर लिया है तो इसे मैंने पेरब किया है कमर बंद के साथ तो इसका लुक और भी निकर के आता है तो कमर बंद को पीचे का पल्लू इसकी नीचे से निकाल कर लगाना है तो यह एक नया अच्छा लुक आ गया फोर्थ लुक के लिए हम क्या करेंगे अपने पल्लू को पीचे से खुमा कर अपने राइट हैंड के शोल्डर में रखेंगे और उसके बाद एक प्लीट को पीचे से खुमा कर सामनी की तरफ को लेके आएंगे जहां तक आता है वहीं तक हम कीच के लेके आएंगे और उसके बाद इसको सेप्टी पिन के साथ सिक्यूर कर लेंगे तो यह देखिए यह भी एक नया लुक आ गया इसे भी मैंने प्यारप किया है कमर बंद के साथ तो इसका लुक और भी खिलके आ गया तो इस फेस्टिव सीजर में आपको इन चारो लुकों में से कौन सा लुक सबसे जादा पसंद है जरू मुझे कमेंट बोक्स में बता आना अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना कमेंट करना शियर करना थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो इस वीडियो तिल थे केर बबाई